बिहार में इस सियासी घहमा सान जारी है एंडिये घटक दल के नेता आपस में ही उलजे हुए हैं खासकर बीजेपी और हम पार्टी के बीच तलखियां बीते कुछ दिनों में बढ़ गई हैं दोनों पार्टी के नेता इसारो इसारो में एक दूसरे पर निशाना साथ रहे हैं इसी सियासी घहमा घहमी के बीच जेडियू ने एंडिये के सामने ऐसी मांग रख दी है कि जिस से सुबह की राजनिती का पारा चड़ गया है केंद्रे मंत्र मंदल में तब दीलियों के चर्चे के बीच बिहार एंडिये का हिस्सा जेडियू ने ये सपस्ट कर दिया है कि इस बार उने भी मंत्र मंदल में जगा चाहिए सहयोगी पार्टी होने के नाते एंडिये को उनका सम्मान करना चाहिए G.U. के राष्टे अध्यात से सांसितार्सि पीजिंग ने मंत्र मंदल में सामिल होने की मन्सा जताई G.U. सुपरेमों आर्सि पीजिंग ने कहा के न्द्र मंत्र मंदल के विस्तार की चर्चा हमने भी सुनी है G.U. भी N. D.A. गटवंदन का सहयोगी है ऐसे में जब भी विस्तार हो तो मंत्रमंडल में जेडियू को हिस्सेदारी मिलनी ही चाहिए गटबंदर में एक दूसरे को मान सम्मान मिलना ही चाहिए एंडियक के जितने भी घटक दल हैं मंत्रमंडल में उनकी हिस्सेदारी होनी चाहिए ध्यान देने वाली बात है कि बीते कुछ दिनों से खेंत्रे मंत्र मंदल के विस्तार होने की चर्चा चल रही है प्रधान मंत्री ने अंदर मोधी के कैबिनेट में तब दीलिया होने की संभावना जताई जा रही है ऐसे में जेडियू जो 2019 में चुक गई थी इस बार चुकने के मूर में नहीं दिख रही पार्टी ने अभी से ही अपना मंसाज पस्ट कर दिया है बता दें कि अभी लोग समा में जेडियू के 16 सांसद है पिछली बार क्याबिनेट विस्तार के समय जेडियू कोटे से आरसीपी सिंग के मंत्री बनने की बात थी लेकिन आखरी समय में बात नहीं बनी झाल